नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बिवेक भारधवाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेकनलोजी विवेक जहां हम मोबायल और केम्पुटर टेकनलोजी से जड़े हुए कफी सारी वीडियोस लेकर आते रहते हैं आयू दोस्तों आज का जो वीडियो लेकर आया है वाटसेप का नया अपडेट आया है और वाटसेप ने भी अपना जो है मेटा AI यहां पर लागू कर दिया है और आप देख पारा होंगे दोस्तो यह जो सिंबल आपको देख रहा है जहां पर हम कॉंटेक्ट्स देखते थे और मैंने उपर इसको पेंद भी कर लिया है, जहां आप देख पा रहे होंगे, मेटा AI लिखा हुआ है, आप मैंसे काफी सारे लोगों के पास अभी ये नहीं आया होगा, क्योंकि इसके अपडेट जो है रेगुलर आते हैं, और अगर आप सेटिंग्स में जाकर उसको अटो अपडेट पर रखते हैं, तो ये अपडेट होता रहता है, काफी सारी बात सुनने में आ रही थी, मैंने वीडियो देखे और काफी सारे लोगों को कह रही है था कि उनको ये जो गोल बिंदी है, इसको हटाना है, क्या उनका WhatsApp हैक हो गया है, इस तरीके की जो है गलत बाते स आना ही है, WhatsApp में भी आ गया है दोस्तों, और बहुत अच्छी चीज है, अगर आप इसका इसको इसको कंसेंट देना है, इसके बाद हम शुरू करते हैं, दोस्तों, आप इस आइकन पर टैप कर सकते हैं, या जो आप चैट आप देख रहे हैं, इस तरीके से याँपर क्लिक क सब्सक्राइब करने के लिए, इस ने इसको अपनी वेबसाइट को ओपन करने के लिए कहा, दोस्तों, तो इसने बहुत अच्छा जवाब दिया, कहा, I don't have access to open website, but I can provide information about technology with Vivek, इसने information दी, यहां से लिंक भी दी, hyperlink, इसके बाद दोस्तों देखी, अगर मैंने इस से जो है, एक ब्लॉग लिखने के लिए पूछा, तो इसने यह देखी, ब्लॉग लिखने के दिया, टाइटर, इंट्रोड़क्शन, ट्रेंड्स, मैंने हमारे भारती प्रदान मंत्री का नाम कि सबसे कम फेर कितना हो सकता है, कितनी फ्लाइट भूपाल और बेंगलोर की बीच में है, कौन-कौन सी फ्लाइट उसकी बीच में है, और आपको यह जो है, make my trip की website भी देदी, इसके बाद दोस्तों देखी, मैंने यहां पर एक sick leap का letter लिखवाया इससे, इसने यह लिख द है कि notation दे, question दे, यह उसका answer देगा दोस्तों, और भी बहुत सारी चीज़ा है जो आप इससे आपर पूछ सकते हैं, और जैसे कि माली जी मैं आपर पूछ लेता हूँ, capital of India, तो जाहर सी बात है, यह देली के साथ साथ हो सकता है कि उसकी और information भी आपको बता दे, यह देखी प्रोसेसिंग में थोड़ा सा टाइम लेगा, अपने database से निकाल कर लाएगा, और यह देखी, इसने प्रॉपर लिखके दे दिया है, the capital of India is new Delhi, located है national capital territory of Delhi, new Delhi is the seat of all three branches, और इसने और भी मतलब हम कह सकते है कि उससे जादा important जानकारी आपको दे दी है, इसके बाद जाहर सी व करेंगे, यहां से इसको cut करेंगे, फिर इधर Google पर आएंगे, यहां से जानकारी निकालेंगे, यह सारी चीज़े परेंगे, आप इसको ध्यान से देखिए दोस्तों, इसने यह जो है, जो ब्राउजर इस्तमाल कर रहा है, जैसे कि मैं इसको capital of India पर click करूँगा, तो यह मु पूछिए दोस्तों, 80-90% तक इसकी जानकारी आपके काम आएगी, अगर आप exact चाहेंगे, जैसा कि मैंने जानना चाहा था, कि भोपाल का weather क्या है, तो वो यह accurate नहीं दे पाया, मैंने live score जानना चाहा, semi-final match का, तो वो भी यह नहीं दे पाया, तो काफी सारी चीज़े हैं नहीं बता सकता, लेकिन आने वाले सालों में ये भी संबब होगा, इसलिए अगर आप WhatsApp का बहुत ज़्यादा इस्तमाल करते हैं, और आप चाहते हैं कि ऐसी काफी सारी चीज़ें आपको WhatsApp विंडो से switch ना करनी पड़ें, और WhatsApp पर ही अगर आपको मिल जाएं, तो आप इसका इस्तमाल कीजिए, Meta AI इसका नाम है, आप यहां से इसकी जानकारी देख सकते हैं, यह business account है, बहुत अच्छी है दोस्तों, और अपने दोस्तों को share कीजिए, उन्हें बताईए कि अगर ऐसा update आता है, तो उसका इस्तमाल कर सकते हैं, आपके हाथ में हैं, आपको insist नहीं किय है जा सकता, लेकिन आपके काम जरूर आएगी, एक AI जो है, दोस्तों दिन पर दिन, लगबग-लगबग सभी websites में और सभी जंगा पर जो है, replace करने वाला है, जो manual काम होते थे उसको, तो आप भी इसका इस्तमाल कर सकते हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आया है, तो share कीज कीजिए, subscribe कीजिए, मेरा नाम है बिविक भारत बाच, thank you